तुमचे चार्जिंग.
नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम देखने वाले एक ऐसे कंपनी के बारे में जो देने वाली यहाँ पे बोनस। तो जब भी बोनस स्प्लिट की जो न्यूज़ आती है, इसके से बहुत सारे लोग खुश होते हैं और स्टॉक को बाई करने की कोशिश करते हैं। तो ऐसे कौन सी कंपनी है जिसका नाम है Shri Venkatesh Refineries Ltd। Stock का प्राइस है वन नाइन्टी एट रुपये। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर कंपनी लिस्टेड है। अब तक के रिटर्न चेक कर सकते हैं, लगभग साढ़े तीन सौ परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दे अपने शेयर होल्डर ने। तो यहाँ पे जब भी स्टॉक स्प्लिट बोनस की जो न्यूज़ आती है, इसको देख के यहाँ पे छोटे इन्वेस्टर, रिटेल इन्वेस्टर मिस्टेक कर सकते हैं। ऐसे कौन से मिस्टेक हो सकते हैं और इस, किस कौन कौन से मिस्टेक का अवॉइड करना चाहिए वो देखने वाले। और यहाँ पे स्टॉक में पैसा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, लगाना चाहिए तो कितना लगाना चाहिए, पूरे डिटेल में देखने वाले। तो जैसे कि यहाँ पे जो कंपनी है, यहाँ पे फूड सेक्टर में, एफएमसी सेक्टर में कंपनी काम करते हैं, जैसे कि रिफाइनरीज का काम करते हैं, जैसे कि ऑयल रिलेटेड जो भी प्रोडक्ट रहते हैं इसको बनाने का कंपनी काम करते हैं। तो बिजनेस तो बहुत ही अच्छा है, जो भी सेक्टर में कंपनियां काम कर रहे हैं इनको आने वाले समय में अच्छा फायदा हो सकता है। ये तो हो गए बिजनेस के बारे में। तो जो एक्चुअल न्यूज़ है बोनस की वो देख लेते हैं अभी। तो जैसे कि जो कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है, यहाँ पे 6 सितंबर को अनाउंसमेंट किया था बोनस का, उसका रेशियो था वन रेस टू वन, यानी एक शेयर के बदले मिलने वाला था एक शेयर। तो इसका रिकॉर्ड डेट अनाउंसमेंट हो चुका है, रिकॉर्ड डेट है ट्वेंटी नाइन्थ अक्टूबर। तो उससे दो बिजनेस डे माइनस करना है, जो भी डेट आएगा उस दिन से पहले आपको स्टॉक को खरीदना पड़ेगा, तब जाके आप यहाँ पे बोनस के लिए एप्लीकेबल हो सकते हैं। तो इसका एक्स बोनस डेट है ट्वेंटी सेवेंथ अक्टूबर। तो ट्वेंटी सेवेंथ अक्टूबर से यहाँ पे वन बिजनेस डे माइनस करना है, जो भी डेट आएगा यानी कि 26 अक्टूबर, और उससे पहले क्या करना पड़ेगा आपको यहाँ पे स्टॉक को बाय करना पड़ेगा, तब जाके यहाँ पे बोनस के लिए आप लोग यहाँ पे एप्लीकेबल हो सकते हैं। ये तो हो गया बोनस के बारे में, रेशियो के बारे में, रिकॉर्ड डेट के बारे में। अब यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो है क्या सच में कंपनी इन्वेस्टमेंट करने के लायक है कि नहीं, वो पता चलेगा कंपनी के बैलेंस शीट से यानी बीएस से। तो यहाँ पे देखना पड़ेगा कि कंपनी के ऊपर कर्जा कितना है, कंपनी के ऊपर शॉर्ट टर्म के लिए कर्जा है, आप लोग चेक कर सकते हैं। यहाँ पे शॉर्ट टर्म का कर्जा है लगभग थर्टी फाइव करोड़ है और यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए कर्जा है यहाँ पे फोर्टी वन करोड़। तो यहाँ पे कंपनी के मार्केट साइज के हिसाब से ठीक ठाक कर्जा है, इतना कुछ ज़्यादा भी कर्जा नहीं और कम भी कर्जा नहीं। ये तो हो गया कर्जे के बारे में। नेक्स्ट जो पैरामीटर है कंपनी का एनपी यानी नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट मतलब होता क्या है, सब कुछ खर्चे यानी एक्सपेंसेस निकालने के बाद, गवर्नमेंट को टैक्स देने के बाद, एम्प्लॉय की सैलरी, बाकी छोटे मोटे खर्चे देने के बाद कंपनी के हाथ में जो प्योर प्रॉफिट रहता है उसको नेट प्रॉफिट कहा जाता है। वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और नेट प्रॉफिट बढ़ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है छोटे कंपनी के लिए। तो 2021 के हिसाब से कंपनी के पास लगभग 3.51 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, 2022 में 14 करोड़, 2023 में तो लगभग 14 करोड़ का यहाँ पे 14.34 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट हो चुका है। जो कंपनी का नेट प्रॉफिट है लगातार बढ़ रहा है, एक अच्छा साइन है कंपनी एज वेल एज उनके जो भी शेयर होल्डर इनके लिए। ये तो हो गए कंपनी के बारे में, नेट प्रॉफिट के बारे में, बैलेंस शीट के बारे में। तो जो लास्ट सवाल है, क्या कंपनी सच में इन्वेस्टमेंट करने के लायक है कि नहीं? देखिए अभी तो कंपनी बहुत ही छोटी एक माइक्रो कैप कंपनी, ऐसे कंपनी में जो भी पैसा लगाते हैं सोच समझ के सीखने के लिए थोड़ा ही पैसा लगा सकते हैं, ज़्यादा अमाउंट इन्वेस्टमेंट करना बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। तो यहाँ पे जो भी आपकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी है उसके हिसाब से पैसा लगा सकते हैं। ये तो था आज का वीडियो यहाँ पे Shri Venkatesh लिमिटेड के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।